दोस्तों आज मैं आपको इलेक्ट्रिक बोर्ड के बारे में बता रहा हूं, इलेक्ट्रिक बोर्ड के कनेक्शन कैसे करते हैं और इसकी वायरिंग कैसे करते हैं ये वाले कलर कोडिंग के साथ। तो दोस्तों ये रहा मेरा इलेक्ट्रिक बोर्ड। तो दोस्तों ये मेरा इलेक्ट्रिक बोर्ड है, इसमें तीन सॉकेट लगे हुए हैं और तीन स्विच लगे हुए हैं, एक ये इंडिकेटर है। और मैं आपको डायग्राम बनाकर भी दिखाता हूँ कैसे कैसे कनेक्शन करते हैं। दो दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखते रहें। मैं सर्किट डायग्राम कैसे बना रहा हूं और बोर्ड में इलेक्ट्रिक कनेक्शन कैसे कर रहा हूं, आप लगातार वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपकी समझ में कुछ आ पाएगा। और मैं आपको एक बल्ब, फैन और ट्यूबलाइट के कनेक्शन के बारे में भी बताता हूं कि बोर्ड में इनके कनेक्शन हम कैसे करते हैं। ये पूरा डायग्राम बहुत अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ।
ये फेस हुआ, ये न्यूट्रल हुआ और ये न्यूट्रल। तो न्यूट्रल को हम इसको कॉमन कर देते हैं। ये मेरा एक एम सी बी हुआ। तो जो मेरा फेस आता है ये न्यूट्रल तो हमेशा हमारा कॉमन होता है, और फेस हम इसको दे देते हैं इसके पोल में, और ये मेरा ये वाला हुआ। तो ये मेरे स्विच, ये मेरे स्विच हुए, सॉकेट हुए, ये वाला अर्थ का हुआ। तो दोस्तों ये वाले नीचे के हम इसको कॉमन कर देते। तो ये वाले में जो एम सी बी आएगा ये मेरा जो कॉमन है इसमें लगा दिया, ये फेस है। और ये वाला स्विच है, स्विच का एक जाएगा सीधा सीधा मेरा बल्ब पर, और ये वाला दूसरा हुआ मेरा फेस फैन का। तो ये फेस ऑन ऑफ होता है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ, ऐसे ही ये ये वाला है। कहीं ये वाली मेरी ट्यूबलाइट है, तो ट्यूबलाइट ये एक चौक हुआ और ये मेरा न्यूट्रल कॉमन हुआ, ये एन, और ये वाला यहाँ कनेक्शन कर दिया। और ये वाले मेरा on off on off off हुआ ये वाला। तो ये ऐसे मेरे सर्किट बोर्ड हो गया पूरा पूरा कंप्लीट। ये एक मेरा सॉकेट हो गया और ये मेरे स्विच हो गए, ये फैन मेरा बल्ब हो गया, ये फैन हो गया, ये मेरी ट्यूबलाइट हो गई।
ये मेरी ट्यूबलाइट हो गई। तो दोस्तों जो भी प्रोजेक्ट वाले बच्चे हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं कि बोर्ड कैसे बना है।
दोस्तों ये वाला जो मेरा होता है, ये वाला मेरा पोल होता है, ये वाले मेरे पोल हैं। तो हम इसको यहाँ से यहाँ तक कॉमन कर देते हैं। ये मैंने एक कॉमन किया हुआ है, देखो ये वाला मैंने सबको कॉमन किया हुआ होता है। और ये रेड वायर है, रेड वायर हमेशा पॉजिटिव होता है और इसको हम फेस में यूज करते हैं। और ये वाला मेरा जो ये वाला मेरा इसका पोल के बाद स्विच हुआ, ये स्विच को हम इसको यहाँ लगाए, ये मेरा ऑन ऑफ करेगा। और ये वाला मेरा न्यूट्रल का वायर है, न्यूट्रल के वायर को भी हम कॉमन कर देते हैं। ये यहाँ तक मैंने काला वायर हमेशा कॉमन किया है। और ये मेरा बड़ा जो वाला ये पॉइंट है, ये मेरा अर्थ का होता है। ये वाला जो मेरा पॉइंट है, ये वाला इसमें अर्थ का होता है। ये एल लिखा हुआ है, ये न्यूट्रल लिखा हुआ है। तो एल पे मुझे रेड जोड़ना होता है और न्यूट्रल पे मुझे काला जोड़ना होता है। ये मेरा फेस है और ये मेरा न्यूट्रल है। तो हमेशा हमें हमेशा यही याद रखना चाहिए कि हमें हमेशा कलर कोडिंग से ही हमें वायरिंग करनी चाहिए। और जो ये ये वाला मेरा फेस का वायर है, ये वाला, ये हमेशा एम सी बी से लेना चाहिए। और न्यूट्रल मेरा कॉमन होता है, ये मेरा ग्राउंड होता है। ग्राउंड का अर्थ क्या होता है दोस्तों, यदि किसी मशीन में, वॉशिंग मशीन है, प्रेस है, करंट आ रहा है तो ये ग्राउंड कर देता है और शॉक होने जो करंट लगता है, करंट लगने से बचाता है। तो हमें ग्राउंड भी हमेशा बोर्ड में यूज करना चाहिए। तो दोस्तों ये इंडिकेटर के जो मेरे हैं ये डायरेक्ट लगा देते हैं हम, इसलिए बिना स्विच के लगाते हैं। ये मेरा न्यूट्रल हुआ, ये मेरा फेस हुआ। तो इस टाइप से ये जो मेरे कनेक्शन है ये बनकर तैयार हो गए। देखो ये वाला दोबारा से फिर बता देता हूँ, ये मेरा कॉमन है और इसके ये स्विच के थ्रू ऑन ऑफ का है, ये वाला स्विच के थ्रू ऑन ऑफ का है ये वाला। और इसकी कलर कोडिंग रेड, ब्लैक और ग्रीन। तो ऐसे बन के मेरा ये बोर्ड तैयार हो गया। जब ये सामने बोर्ड बन के तैयार हो जाता है तो ये जो मेरा राइट हैंड है, राइट हैंड पे हमेशा एल पॉजिटिव रहना चाहिए और ये हमेशा न्यूट्रल एन रहना चाहिए। ऐसे ही सब में कनेक्शन होने चाहिए। और ये बोर्ड में एक फ्यूज या एम सी बी के थ्रू ही देना चाहिए यदि कोई चीज शॉर्ट हो जाए या कुछ भी जिससे एम सी बी ट्रिप हो जाए। इसके बाद मैं बोर्ड को बंद बंद कर देता हूं। दोस्तों दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।